ओके सो आज हमारे haircut में एडवांस लेयर haircut का 23 पार्ट वाला हम वीडियो लेकर आए हैं। आज का जो हमारा पार्ट है वो 23 पार्ट है और 23 वाले पार्ट में मैं आप लोग का सबसे फेवरेट butterfly haircut जो कि बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है वो ट्रेंडी haircut लेकर आया हूँ। तो आज देखेंगे पूरा डिटेल में butterfly haircut हमें किस तरह से करना है। butterfly haircut में आपको बहुत ही ज़्यादा अनलिमिटेड लेयर्स मिलते हैं और step by step आप लोग पूरा वीडियो देखोगे तो ही आपको समझ में आएगा कि हमें इसे किस तरह से करना है और हमें सेक्शनिंग किस तरह से लेना है, ग्रिपिंग किस तरह से होगी, सीजर किस तरह से चलाना, सारा कुछ आज आपको इस वीडियो में देखने मिलेगा। और हाँ, लास्ट में हम आपको ये भी दिखाएंगे कि हमें इसे स्टाइलिंग कैसे करना है कि आपका जो butterfly haircut है वो बहुत ही अच्छी तरीके से विजिबल हो। तो पहले हमने हॉर्स शूज़ निकाला है सेक्शंस ऊपर टॉप एरिया में और साइड में हमने दो पार्ट में हमने उसे डिवाइड कर दिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। तो सबसे पहले हम हमारा गाइडलाइन क्रिएट करेंगे और यही गाइडलाइन हमें हमारा पूरा haircut करने में मदद करेगा। तो चलिए हमने हमारा haircut स्टार्ट कर दिया है। सबसे पहले आप लोग को जो ईयर टू ईयर का सेक्शन है यानी कि लेफ्ट साइड का सेक्शन या फिर राइट साइड का कहीं का भी सेक्शन लीजिए सबसे पहले और उसे आप लोग एक डिसाइड करिए कि आपको कितना लेंथ रखना है और कितना कट करना है। Then उसके बाद आपको कट कर लेना है और अब यही गाइडलाइन हमें हमारा आगे तक वर्क करेगा। तो आप लोग को जो ये haircut करना है ये फेस के फ्रंट में लाकर आपको कट करना है। जिस तरह हम लोग फेदर कट करते हैं बट फेदर कट हम नीचे की तरफ लेते हैं यानी 45 डिग्री में, बट इसे आप लोग को स्ट्रेट लेना है आप लोग को एकदम और फेस के सामने लाकर आपको इसे कट कर देना है। और जो गाइडलाइन आप लोग पहले क्रिएट करोगे उसी तरह गाइडलाइन को आप लोग को लेते हुए और सारा आप लोग को वर्टिकल सेक्शंस में यानी कि वो हॉरिजॉन्टल सेक्शंस नहीं लेंगे। आप लोग को यहाँ पर देख सकते हो कि वर्टिकल सेक्शंस ले रहे हैं और वर्टिकल सेक्शन में यानी कि खड़ी लाइन में आप लोग को सेक्शनिंग लेनी है और सारा सेक्शन आप लोग को आगे की तरफ लेते हुए और कट करना है। तो आप लोग ये चीज़ ध्यान रखिए कि जो भी आप लोग हेयर्स या फिर सेक्शंस लोगे वो आप लोग को कान के पीछे से लेना है, कान के ऊपर से आपका सेक्शंस नहीं आएगा। कान के पीछे से आप लोग को मतलब कि आप लोग के कान के ऊपर अगर हेयर्स आएगा तो हेयर्स जो है अनइवन हो जाएंगे। तो ये चीज़ें ध्यान में रखनी है। और देखिए step by step हम लोग पतले पतले सेक्शंस निकालते जा रहे हैं वर्टिकल सेक्शन, और वर्टिकल सेक्शन में हम हमारा haircut पूरा कंप्लीट करते जा रहे हैं। दोस्तों ये haircut बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है और काफ़ी लोगों ने कमेंट्स भी किया था कि सर butterfly haircut का वीडियो बनाइए, तो आप लोग के कमेंट्स पे मैंने ये वीडियो लेकर आया पूरा डिटेल में। तो दोस्तों आप लोग भी चैनल पर पहली बार विजिट किए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और लाइक और शेयर ज़रूर करना। तो सब्सक्राइब आप लोग नहीं करते हो, वीडियोज़ देख लेते हो, बहुत लोग ऐसे हैं, तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि जो भी वीडियोज़ है वो आप लोग को मिलती रहे। और अब देखिए हमारा ये लास्ट सेक्शन जो हमने निकाला है, अब हमारा जो बैक साइड में है वो लास्ट सेक्शंस लेंगे और उसे हम कट करेंगे आगे की तरफ लेकर। और एक बात आप लोग को ये हमेशा ध्यान रखना है कि जो भी सेक्शन आप ले रहे हो वो कान के पीछे से आना चाहिए, कान के ऊपर आपका हेयर्स बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। और अब पूरे हेयर्स को हम एक साथ लेंगे और लेने के बाद में जो भी एक्स्ट्रा हेयर्स आएंगे उसे हम लोग करेंगे कट। तो चलिए इसे कट करने के बाद में मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि जो हमारा लेफ़्ट साइड का सेक्शन है उसे आप लोगों को किस तरह से कट करना है। तो ये हमारा राइट साइड का जब पूरा हेयर जो है कम कट हो जाएगा तब उसके बाद में हम लेफ़्ट साइड का सेक्शन लेंगे। तो लेफ़्ट साइड के सेक्शन के लिए हमें गाइडलाइन कहाँ से मिलेगी, हम यहीं से गाइडलाइन लेंगे। कैसे गाइडलाइन लेंगे ये काफ़ी ज़्यादा आप लोग को देखने वाली बात है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि गाइडलाइन के बिना आपको Haircut नहीं करना है। तो गाइडलाइन कैसे मिलेगी वो आप लोग देखिए। तो चलिए इसे एक से दो बार हम लोग पूरा हेयर्स लेकर चेक कर ले रहे हैं, कोई एक्स्ट्रा हेयर्स तो नहीं है। और जब आप लोग पूरा कंफर्म हो जाए तो आप उसका कट करके और अब हम बढ़ते हैं हमारे राइट हेयर्स की तरफ। तो राइट वाला जो सेक्शन हमने निकाला है वहाँ पर पहुँचते हैं और वहाँ पर अब हमें चाहिए पहले गाइडलाइन। तो गाइडलाइन कहाँ से लेंगे, जैसे कि मैं आपको बताया कि काफ़ी देखने वाली बात है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि दोनों साइड का जो हमारा हेयर्स है वो एक सीधा लेवल में होना चाहिए। तो दोनों लेफ्ट और राइट साइड का सेक्शन एक लेवल हो, उसके लिए हम वहाँ से एक हेयर्स लेंगे और हेयर्स लेने के बाद में यहाँ से भी हम एक पतला सा हेयर्स लेंगे और दोनों को हम लोग मर्ज करके कट करेंगे, जो कि हमारा गाइडलाइन हमारा क्रिएट हो जाएगा। यानी कि जिस तरह हमने राइट साइड का सेक्शन कट किया था उसी तरह हम लोग का सेम हमारा लेफ्ट साइड का भी पूरे हेयर्स होने चाहिए। उसके लिए हम लोग पहले गाइडलाइन लेते हैं। तो गाइडलाइन देखिए मैंने क्रिएट कर लिया, एक पतला सा हेयर्स लिया और मैंने मर्ज किया वहाँ पर। अब हमारा जिस तरह राइट साइड का सेक्शन पूरा एक इक्वल में है उसी तरह हमारा जो लेफ्ट साइड का सेक्शन है वो भी सेम होगा। तो इस तरह आप लोग को लेना है गाइडलाइन और अब उसी तरह आप लोग को पतले पतले वर्टिकल सेक्शंस लेते हुए और कट करना है। यहाँ पर देखिए आप लोग सेक्शन देख पा रहे हो एकदम नीट एंड क्लीन आ रहा है। और जब भी आप लोग Haircut करो, मैं आप लोग को हमेशा बोलता हूँ कि अच्छा Haircut के लिए आप लोग की हेयर्स जो है वो अच्छी तरीके से क्लीन होना चाहिए। तो हेयर अच्छी तरीके से क्लीन करने के लिए आप लोग क्या करेंगे, आप लोग करेंगे शैम्पू और कंडीशनर। शैम्पू कंडीशनर जब अच्छी तरीके से हुई होगी तो आप लोग का जो सेक्शन है वो बहुत ही नीट एंड क्लीन निकलेगा और ग्रिपिंग भी काफ़ी अच्छी फिंगर में सेट होगी। तो देख रहे हो आप लोग कि किस तरह से मैं पूरे हेयर्स को ओवर डायरेक्ट करते हुए आगे की तरफ ले रहा हूँ। बस एक चीज़ ध्यान रखना है कि आप लोग का जो हेयर्स है वो कान के बैक साइड से आना चाहिए, कान के ऊपर ना हो, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। कान के बैक साइड से आप लोग को बहुत ही प्रॉपर तरीके से लेना है आगे की तरफ फिंगर के ग्रिपिंग बनाते हुए, और जो भी एक्स्ट्रा हेयर्स दिखे आप लोग को उसे कर देना है कट। अब सीजर देख रहे हो यहाँ पर मैं नीचे से ऊपर की तरफ चला रहा हूँ। आप लोग को जिस तरह भी बने, अब मैं वीडियोस बनाने के लिए आप लोग को पूरा क्लियर दिखे इसलिए मैं इस तरह से आगे की तरफ खड़े होकर कट कर रहा हूँ। आप चाहो तो आगे की तरफ खड़े होकर कट कर सकते हो या फिर आप लोग इस तरह से बैक साइड में भी खड़े होकर कट कर सकते हो। देखिए मैंने दोनों टाइप्स का आपको दिखा दिया हूँ कि आप लोग को किस तरह से कट करना है। अभी हमारा जो ऊपर का जो सेक्शन है, जो हॉर्स शू सेक्शन लिए है, अभी वो कट करना बाकी है। वो किस तरह से कट होगा वो सारा कुछ आप लोग वीडियो पर बने रहिए, तभी आप लोग को पूरा डिटेल में समझ में आएगा। और इसे आप दो से तीन बार वीडियो देखिए, क्योंकि कुछ ही नया ये ट्रेंड वाला Haircut है तो आप लोग को इतना जल्दी समझ में नहीं आएगा जब तक कि आप लोग दो से तीन बार देखेंगे नहीं और प्रैक्टिस करेंगे नहीं। जब आप लोग अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करोगे, देखोगे कि मैं किस तरह से सेक्शन ले रहा हूँ, गाइडलाइन कहाँ से ले रहा हूँ, तभी आप लोगों को बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आएगा। तो देखिए हमारा जो अभी लास्ट सेक्शन बचा हुआ है उसे कट करने के बाद में फिर हम आगे बढ़ेंगे, जो कि हमारा हॉर्स शू सेक्शन है ऊपर की तरफ, जिसे हम लोग फुल मून भी बोल सकते हैं, फुल मून सेक्शंस भी बोल सकते हो।
तो इसमें आप लोग को सबसे एडवांटेज ये है कि अगर किसी को बहुत ही ज़्यादा अनलिमिटेड लेयर्स चाहिए तो इसमें काफ़ी ज़्यादा अनलिमिटेड लेयर्स मिलता है। और ये haircut इतना समझ लीजिए कि अगर आप लोग ने दो से तीन बार प्रैक्टिस कर लिया तो बहुत ही ईजी तरीका हो जाता है इसे haircut करने का। और मैंने काफ़ी ज़्यादा कोशिश किया कि आप लोग को बहुत ही आसान तरीके से समझे। दोस्तों यहाँ तक आ चुके और वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए। और अगर दोस्तों आप लोग कल्याण में ही रहते हो या फिर कल्याण से नज़दीक में रहते हो तो आप लोग मेरे सैलून में आ सकते हो haircut कलर करने के लिए या फिर हेयर ट्रीटमेंट करने के लिए, जो भी आपको कराना हो। अगर बहुत लोग बाहर की सिटी से देख रहे हैं जिन्हें कल्याण नहीं पता तो मैं बता दूँ कल्याण जो कि महाराष्ट्र में आता है, महाराष्ट्र यानी कि मुंबई में, मुंबई में आपको कल्याण मिल जाएगा, वहाँ पर आप लोग आ सकते हो। अगर आप लोग आ सकते हो तो, अगर बहुत दूर के हो तो आप लोग तो नहीं आ सकते, बट जिन लोगों को पता है कल्याण कहाँ है तो आप लोग मुझे Instagram पर मैसेज करके अपॉइंटमेंट ले सकते हो और मेरे सैलून में आ सकते हो कोई भी हेयर से रिलेटेड सर्विस के लिए। और Instagram आईडी मेरा हेयर स्टाइलिश रोहित है, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर स्क्रीन पे जो भी आप लोग देख रहे हो वहाँ पर जाके फॉलो कर सकते हो। तो देखिए लेयर्स हमारा अनलिमिटेड बहुत ही अच्छी तरीके से आ चुका है। अभी हमारा ऊपर का जो हेयर्स है जिसे हमने हॉर्सशू सेक्शन किया उसे कट करना बाकी है, लेकिन उसके पहले आप लोग इसे देंगे वन लेंथ। तो वन लेंथ जैसे कि मैं आप लोग को हमेशा बताता हूँ कि वन लेंथ हमारे haircut का बेस होता है, तो वन लेंथ कट होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए इसे अच्छी तरीके से हम वन लेंथ कर लेते हैं। आप लोग देखोगे कि इनका जो हेयर है वो काफ़ी थीन और पतले हैं, जिसकी वजह से इनका जो नीचे का हिस्सा है हेयर्स का वो बहुत ही थीन है, तो उसे हम कट करके निकाल देंगे। जितना हो सके उतना अच्छी तरीके से आप लोग पहले क्लाइंट को भी पूछ लीजिए कि उन्हें लेंथ कितना शॉर्ट चाहिए और फिर उसी के अकॉर्डिंग आपको इसे वन लेंथ करना है। इसमें हेयर्स में लेयर बहुत ही अनलिमिटेड आता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा। मैं आप लोग को इसे स्टाइलिंग करके जब ब्लो ड्राई करके दिखाऊंगा तब आप लोग देखना इसका फाइनल रिजल्ट कितना अमेजिंग दिखता है। तो देखिए step by step हमने पहले वन लेंथ के लिए गाइडलाइन ली और फिर उसके बाद में हम लोग वन लेंथ को उसी तरह फॉलो करते हुए जिस तरह हम लोग वन लेंथ करते हैं हमने कट कर लिया। जब हमारा वन लेंथ कंप्लीट हो जाए तब हमें जो हमारा ऊपर का टॉप का एरिया है यानी कि हॉर्स शू सेक्शन है उस तरफ बढ़ेंगे और उसे हमें करना है कट। तो उसे किस तरह से कट करना है, क्योंकि सबसे ज़्यादा टॉप का एरिया हमें हमारे फ्रंट हेयर को, हमारे फ्रंट लुक को प्रेजेंट करेगा। तो ये चीज़ें आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से देखने वाली चीज़ है। तो पूरा अच्छे तरीके से ध्यान लगा कर देखिए कि अब हमें ये जो ऊपर का टॉप का एरिया है हॉर्स शू सेक्शन, इसे किस तरह से कट करना है। तो इसमें दिक्कत बहुत ज़्यादा ये होती है कि जो साइड के हेयर है वो इसमें मर्ज हो जाते हैं। तो साइड के हेयर्स जो हमने कट कर लिया है वो इसमें मिक्स ना हो, हमें कट करने में दिक्कत ना हो, इसके लिए आप लोग क्या करोगे देखिए। आप लोग सबसे पहले इसे पार्टीशन निकालोगे, ऊपर का जो हमें इसे दो पार्ट में डिवाइड करेंगे और हाफ प्रोफाइल सेक्शन निकालेंगे, यानी कि क्राउन तक हमें इसे प्रोफाइल सेक्शन में निकालना है, मिडल पार्टीशन, और उसके बाद में बाकी के हेयर्स को हमें कर देना है सेक्शनिंग। और जो हमारा फ्रंट का जो हेयर है यानी कि इसे हम मनी पीस सेक्शन भी बोल सकते हैं, ये मनी पीस सेक्शन आप लोग को हाईलाइट्स हेयर कलर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा हमें यूज़ होता है। तो सबसे पहले आप लोग क्लाइंट को पूछ लेंगे कि कितना शॉर्ट चाहिए, तो इन्हें चीन लेवल तक शॉर्ट चाहिए, तो इसे डायरेक्टली आप लोग चीन लेवल पर लाकर और इसे कट कर दीजिए। अब ये हमारा गाइडलाइन वर्क करेगा हमारे जो हॉर्सशू सेक्शन है उसे कट करने के लिए। तो अब ऊपर के जो हेयर्स हैं उस ऊपर के हेयर्स को हम लोग डायगोनल सेक्शंस लेते हुए कट करेंगे और बाकी के हेयर्स को हम लोग क्लिपिंग कर सकते हैं या फिर आप लोग उसे फोल्ड करके अच्छी तरीके से छोड़ सकते हो। और आप लोग को ये चीज़ ध्यान में रखने वाली बात यह है कि आप लोग का जो हेयर्स है वो बाकी के हेयर्स में मर्ज ना हो कट करते समय, क्योंकि हमें सिर्फ हॉर्सशू सेक्शन कट करना है। तो ये देखिए हमें हमारा गाइडलाइन मिला और आप लोग को हेड को एकदम स्ट्रेट रखना है और स्ट्रेट रखते हुए आप लोग को थोड़ा सा फिंगर को क्रॉस में लेते हुए, यानी कि अगर आप लोग लेफ्ट साइड का कट कर रहे हो तो थोड़ा सा राइट की तरफ आप लोग उसे टिल्ट करिए, या फिर अगर राइट साइड का कट कर रहे हो तो उसे आप लोग को लेफ्ट साइड में थोड़ा सा टिल्ट करके और कट करना है। और सेक्शनिंग आप लोग को डायगोनल सेक्शन ही निकालना है और डायगोनल सेक्शन निकालते हुए आप लोग उसे कट करिए। तो देखिए मैं थोड़ा सा उसे, जैसे कि मैं अभी कट कर रहा हूँ राइट साइड का, तो मैं थोड़ा सा लेफ्ट साइड में हल्का सा टिल्ट हो रहा हूँ और then उसके बाद में उसे हम कर रहे हैं कट। और आप लोग को हेयर्स को छोड़ना नहीं है, सब हेयर्स को हम इसी तरह मर्ज करते हुए और ऊपर के जो हेयर्स है उसे कट करते जाएंगे। आप लोग को सबसे चीज़ ध्यान देने वाली यही बात है कि जो हमने जो हॉर्सशू सेक्शंस लिया है हमें उसे ही सिर्फ कट करना है, क्योंकि बाकी की जो हेयर्स है उसे हमने कट कर लिया है। तो ये चीज़ ध्यान देना है कि हमारे बाकी के हेयर्स उसमें मिक्स ना हो ताकि वो भी हेयर ना कट जाए। तो देखिए मैं बहुत ही अच्छी तरीके से बाकी के हेयर्स देखिए हमारे बराबर लाइनिंग में है और हम उस हेयर्स को बिल्कुल भी टच नहीं कर रहे हैं और बाकी के सारे हेयर्स को हम लोग टिल्ट कर रहे हैं थोड़ा सा अपोजिट साइड में और then उसे हम लोग कट कर रहे हैं। तो ये हमारी गाइडलाइन दिखी और हमने किया इसे कट। तो अब हमारा haircut हमारा वन साइड का कंप्लीट हो चुका है जो हमने दो पार्ट में डिवाइड किया था, और अब सेकंड पार्ट लेंगे और उसे हम लोग कट करेंगे। अब दूसरा सेकंड पार्ट है उसे भी हमें किस तरह से टिल्ट करना है ये भी आप लोग को देखने वाली बात है। और आप लोग देखेंगे कि ये haircut मुझे लगता है जहाँ तक कि आप लोग ने अभी तक नहीं देखा होगा कहीं, और आप लोग के लिए काफ़ी नया ये haircut है। तो इसमें आप लोग को जो आगे का जो फ्रंट लुक है वो बहुत ही बेहतरीन सा फॉल मिलता है और हमें इसमें जो लुक है वो एकदम butterfly, यानी कि इतना ज़्यादा उसमें आप लोग को लेयरिंग मिलेगी कि आप लोग भी ये haircut हर किसी को आप लोग सजेस्ट करोगे। तो चलिए हम हमारा अभी देखिए जो हमारा जो सेकेंड वाला जो हमने पार्ट डिवाइड किया था उसमें देखिए गाइडलाइन, देखिए ये हमारी गाइडलाइन, और इसी गाइडलाइन में हम इस जो हमारा साइड वाला लेफ्ट साइड का सेक्शन है उसे भी कट करेंगे। और यहाँ पर भी हम लोग देखिए कि हम जो सेक्शन ले रहे हो डायगोनल सेक्शन, और बाकी के हेयर्स को आप लोग चाहो तो इस तरह से क्लिपिंग कर सकते हो ताकि आप लोग के जो हेयर्स है वो मर्ज ना हो बाकी के हेयर्स में। तो चलिए कट कर रहे हैं। देखिए हम किस तरह से टिल्ट कर रहे हैं थोड़ा सा अपोजिट साइड में, और टिल्ट करने के बाद में जो भी एक्स्ट्रा हेयर्स है उसे कट कर रहे हैं। आप लोग को काफ़ी अच्छी तरीके से और बहुत ही ज़्यादा डिटेल में I hope कि आप लोग को समझ में आ रहा होगा कि किस तरह से हमें ये haircut करना है। अभी तक हमने एडवांस और बेसिक मिलाकर काफ़ी haircut मैंने आप लोग के लिए लाया है और काफ़ी कुछ आप लोग को समझ में आया होगा। आप लोग कमेंट्स करके बताना कि अभी तक हमने इतने सारे haircut लाए, आप लोग को कितना ज़्यादा समझ में आया है और और कौन से haircut आप लोग को चाहिए मुझे कमेंट्स करिए। मुझे तो जहाँ तक लग रहा है कि मैंने सारे haircut आप लोग के कवर कर लिए हैं, जैसे कि नेचुरल ग्रेजुएशन हो गया, रिवर्स ग्रेजुएशन हो गया, फेदर फॉरवर्ड ग्रेजुएशन हो गया, यानी कि वन लेंथ और V shape, U shape, ये सारे बेसिक से लेकर हमने एडवांस में long layer hair cut, step with layer haircut, face framing और then उसके बाद में हमने स्क्वायर लेयर haircut और बहुत सारे haircut हमने कंप्लीट कर लिए हैं। और आज हमारा ये हो गया butterfly haircut. शॉर्ट कट में हमने लिया था हमारा बॉब कट और बहुत ही अच्छी तरीके से आप लोग ने उस पर प्यार दिखाया और सारा वीडियोस हमारा हो सकता है कि कंप्लीट हो चुका है haircut का। और अब हम हमारा haircut कंप्लीट होने के बाद में ब्लो ड्राई के भी मैंने आउट कर्ल्स के वीडियो आप लोग के लिए डाल दिए हैं। आपने ब्लो ड्राई के आउट कर्ल्स के वीडियो नहीं देखे होंगे तो जाइए, हमारा आउट कर्ल्स का भी वीडियो आ चुका है। और इसके बाद हमारा बहुत ही जल्दी ब्लो ड्राई का दूसरा और तीसरा जितना भी हो सके मैं आप लोग के लिए ब्लो ड्राई के लिए वीडियोज़ लेकर आते रहूँगा। और हम बहुत जल्द अब कलर के ऊपर पहुंचने वाले हैं और कलर में भी हम इसी तरह basic to advance haircut पूरा कंप्लीट करेंगे। तो चलिए फाइनली हमारा पूरा haircut कंप्लीट हो चुका है। अब आप लोग को फाइनल रिजल्ट देखने लिए बात है और यहाँ पर देख सकते हो कि नेचुरल हेयर्स में मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ कि हमें लेयर्स और हमारा जो फ्रंट का फेस लुक है कितना बेहतरीन सा उसमें फ्रेमिंग हो रहा है। और जब हम इसे स्टाइलिंग करेंगे तब आप लोग देखिए कितना लाजवाब लुक आएगा। और बैक साइड में भी देख सकते हो कि एकदम हमारा जो लेयर है पूरा टॉप टू बॉटम तक बहुत ही ज़्यादा अनलिमिटेड लेयर्स मिल चुका है। तो चलिए अब हम चढ़ते हैं इसे ब्लो ड्राई और ब्लो ड्राई के लिए आप लोग इसे आउट कर्ल्स ब्लो ड्राई कर सकते हो और इसे आप लोग को स्मॉल ब्रश से करना है क्योंकि लेयर्स इसमें काफ़ी शॉर्ट और स्मॉल स्मॉल आते हैं, इसीलिए आप लोग स्मॉल ब्रश से ही, स्मॉल राउंड ब्रश से आप लोग अच्छी तरीके से ब्लो ड्राई करिए। और ब्लो ड्राई का लिया हमने मशीन आइकोनिक का और आप लोग ब्रशेस है वो ब्रशेस भी हमारा आइकोनिक का ही है। जितना अच्छे तरीके से ब्रांडेड आप लोग प्रोडक्ट या फिर टूल्स यूज़ करोगे उतना ही अच्छा आप लोग को रिजल्ट आएगा। तो हमारा ब्लो ड्राई कंप्लीट हो चुका है और अब आप लोग को हम लोग फाइनल रिजल्ट दिखाने वाले हैं कि हमारा फाइनल रिजल्ट तो हमारा haircut का आया है, butterfly haircut का, वो किस तरह से आया है। कमेंट्स करके ज़रूर बताना फाइनल रिजल्ट देखने के बाद। तो ये है हमारा फाइनल रिजल्ट। फेस को देख सकते हो कितना बेहतरीन तरीके से फ्रेमिंग कर रहा है। इनके हेयर्स काफ़ी पतले थे बट हमारा जो लेयर है वो काफ़ी अनलिमिटेड और अच्छा सा आया है। और फेस को बैक साइड से लेकर देख सकते हो और फ्रंट का भी लुक देख सकते हो, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आया है। तो दोस्तों आप लोग भी ये ट्राई करिए, किसी भी टाइप्स का हेयर हो, आप लोग चाहो तो इसे मीडियम लेंथ या फिर शॉर्ट हेयर्स में भी आप लोग इसे कट कर सकते हो। जिसे भी ज़्यादा अनलिमिटेड लेयर्स चाहिए उसे आप लोग ये haircut दीजिए। और जिसे भी अगर फेस फ्रेमिंग या अगर किसी का फेस हमारा ज़्यादा बड़ा बिग या फिर डायमंड फेस है तो उस पर आप लोग ये haircut करिए, बहुत ही अमेजिंग सा haircut आता है। और अभी तो ये फ़िलहाल ट्रेंड चल रहा है हमारा मिडल पार्टीशन का। तो चलिए आप लोग को ये haircut कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take.